नमस्कार सभी दोस्तों को, SmArt_Gk_global में आप सबों का स्वागत है। तो चलिए दोस्तों, आज हम बात करेंगे नियोजन नीति झारखंड के बारे में। नियोजन नीति कब लागू होना है इसके बारे में चर्चा करेंगे और कैसी नियोजन नीति आने वाला है इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। तो दोस्तों आप लोग video पर बने रहिए और ये पेपर कटिंग के माध्यम से देखिए कहा जा रहा है, तो उनको हम लोग पहले देख लेते हैं। तो चलिए दोस्तों, हेमंत सोरेन कैबिनेट में मिल सकती है प्रस्ताव को हरी झंडी, मतलब एक कैबिनेट बहुत जल्द होने वाला है। और नियोजन नीति से प-, मतलब नियोजन नीति जो है आपका वो 27 से पहले ये बताया गया है। अब देखिए आगे क्या है इसमें। देखिए 1932 खतियान आधारित जो है फिलहाल जो है ठंडे बस्ते में, मतलब 1932 ठंडा गया दोस्तों। सरकार को सिर्फ अपने से मतलब है, युवा भाड़ में जाए, किसी को कोई मतलब नहीं। सॉरी मैं अपशब्द बोल दिया हूँ। और इनके लिए हमारे युवा जो हैं कितना मेहनत कर रहे हैं और सरकार को कान में जूं नहीं रेंगता है, ना ही सरकार युवा के बारे में सोचती है। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं अपडेट। आप लोग देखिए, वर्ष 2016 से पहले की नीति पर लग सकती है मुहर। सरकार के 3 साल में नियोजन का बुरा हाल। देखिए दोस्तों, 2016 से पहले की नीति जो थी वो 50-50 थी, 50 अनुपात 50 का, यानी 50-50 का। तो दोस्तों इसमें झारखंड का भलाई नहीं होने वाला है। 50-50 जो है इसमें कोई भलाई नहीं होने वाला है।
अब जो है दोस्तों सिक्सटी फोर्टी कर दिया गया है, चूँकि ईडब्ल्यूएस बाद में आरक्षण मिला है। तो इससे होगा दोस्तों कि झारखंड का वाकई में ये बात हकीकत है, झारखंड का जितना भी स्टूडेंट है 99% उनका ना ही ग्रुप डिस्कशन होता है और ना ही कभी मेहनत से पढ़ते हैं। और इनका अगर बाहरी स्टूडेंट से यानी कोई अदर स्टूडेंट से कंपटीशन हो जाएगा तो झारखंड का जितने भी स्टूडेंट हैं वो पीछे रह जाएंगे। और झारखंड राज्य जब बना दोस्तों तो पिछड़े के लिए ही बना है कि झारखंड राज्य में विकास नहीं हो रहा है, झारखंड राज्य के लोग बेरोज़गार हैं, झारखंड राज्य में कैसे रोज़गार मिले इसको लेकर के एक अलग राज्य बनाया गया। और कहीं ना कहीं हम लोग देखें तो झारखंड पिछड़ा नहीं, उससे भी पिछड़ रहे हैं। तो यहाँ की लुटेरी सरकार जब जब आई है तब तब युवाओं को ठगा है, यहाँ के जनता को ठगा है। तो दोस्तों हम लोग देख लेते हैं कि कौन सा नियोजन नीति सरकार ला रही है और उसका क्राइटेरिया क्या होने वाला है। अगर नियोजन नीति में कोई गड़बड़ी हुआ और अदर स्टेट जैसे नियोजन नीति बना रही है, जैसे हम लोग बंगाल की देख लें या और कहीं की देख लें, उत्तराखंड की देख लें, उसी तरह हमारे झारखंड में भी नियोजन नीति होना चाहिए। बिहार की देख लें, अगर उस तरह का नियोजन नीति झारखंड में नहीं बनता है तो हम लोग कतई बर्दाश्त नहीं करेंगे। और नियोजन नीति सरकार ला रही है, अच्छी बात है। अगर झारखंड के हित में नियोजन नीति बने तो अच्छी रहेगी और झारखंड के युवा को रोज़गार मिले। तो चलिए दोस्तों हम लोग और डिटेल से देख लेते हैं। तीन वर्षों में देखिए झारखंड सरकार क्या-क्या बहाली किए हैं।
मार्च 2021 में सीधी नियुक्ति के तहत खिलाड़ियों को गृह विभाग में नियुक्ति दी गई, यानी स्पोर्ट कोटा के माध्यम से जो भी प्लेयर्स था उनको गृह विभाग में यानी होम मिनिस्ट्री में नियुक्त किया गया। जुलाई 2022 को सातवीं से दसवीं की संयुक्त अर्धसैनिक सेवा प्रतियोगिता परीक्षा 2021 के माध्यम से, यानी जेपीएससी है दोस्तों सेवेंथ टू टेंथ, जिसके बारे में हो हल्ला चर्चा, ओबीसी का और जनरल का सबका बराबर कट ऑफ बराबर ही आया, उसका कोई बराबर मतलब नहीं था। जेपीएससी द्वारा चयनित हुआ कितना, दो सौ बावन अभ्यर्थी, और इधर आप लोग देख सकते हैं सत्ताईस। आगे हम लोग बात करेंगे कि जून 2022 को विधि विज्ञान प्रयोगशाला के तहत सैंतीस एडी और छप्पन वैज्ञानिक सहायक जो है को नियुक्त किया गया। मात्र इतनी सी ही नियुक्ति हेमंत सरकार के द्वारा की गई है, वो भी तीन वर्ष पार हो चुका है और दिसंबर 2024 में इलेक्शन होने वाला है। तो चलिए दोस्तों, आगे की अपडेट आप लोगों को बता दें कि कब कब इनका नियुक्ति पत्र सौंपा गया और कितना झारखंड में बेरोजगारी दर जो है, बेरोजगार जो है वो रजिस्टर किया गया है, यानी नियोजनालय में रजिस्टर्ड हैं। तो 29 दिसंबर को जो है 2020 को एक ही खिलाड़ी को, एक खिलाड़ी को नियुक्ति पत्र दिया गया था। उसके बाद 19 अगस्त 2021 को 10 खिलाड़ी को नियुक्ति पत्र दिया गया। उसके बाद जो है 15 नवंबर 2021 को हाई स्कूल में इतिहास और नागरिक शास्त्र के 680 शिक्षकों को नियुक्त किया गया। देखिए दोस्तों, ये जो है आप लोगों का 2016 का एग्ज़ाम लिया हुआ है। झारखंड सरकार कोई एग्ज़ाम नहीं लिया है अभी तक। और 15 नवंबर 2022 को 945 अभ्यर्थियों को विभिन्न विभागों में नियुक्ति पत्र दिया गया। तो चलिए दोस्तों, आगे आप लोगों को दिखा देते हैं। झारखंड में सात पॉइंट तेरह लाख यानी सात लाख तेरह हजार रजिस्टर्ड है बेरोजगार।
2023 को centre for monitoring Indian economy के अनुसार। तो आगे इसमें आप लोग देख लीजिए क्या है। देखिए दोस्तों, और एक बात हम आप लोगों को बता देते हैं कि झारखंड सरकार नियोजन नीति पर सर्वे कराया, लेकिन स्टूडेंट को इस तरह मूर्ख बनाया कि उसमें तीसरा कोई ऑप्शन को नहीं दिया गया। कह रहा था कि 1932 का इंतज़ार करें, यानी नौवीं अनुसूची में जुड़ने तक, या तो फिर 2016 से पहले का नियोजन नीति लागू करें। मात्र दो ही ऑप्शन दिया गया था दोस्तों, जबकि दोनों में से छात्र की भलाई के लिए कोई ऑप्शन सही नहीं था, खासकर झारखंड के छात्र के लिए। तो दोस्तों, इसमें देना था कि रघुवर सरकार का जो उन्नीस सौ पचासी का जो स्थानीय नीति को लागू किया गया था, उनको रख करके अगर किया जाए नियोजन नीति में तो फिलहाल ठीक रह सकता था। तो देखिए, नई नियोजन नीति को लेकर राज्य सरकार ने प्रतियोगिता परीक्षा प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे अभ्यर्थियों से सुझाव मांगा। कैसा सुझाव मांगा? एक दिन मेरे पास भी फ़ोन आया था। अभ्यर्थियों को फ़ोन कर सुझाव मांगे जा रहे थे। अब तक लगभग आठ लाख से भी अधिक अभ्यर्थी को सुझाव लिए जा चुके हैं। सरकार की ओर से अभ्यर्थियों से दो बिंदुओं पर राय मांगी गई। पहला, सरकार 1932 खतियान आधारित नियोजन नीति और ओबीसी के आरक्षण का दायरा बढ़ाने की सीमा को नौवीं अनुसूची में शामिल होने का इंतजार करें, या फिर दूसरा 2016 से पहले की नियोजन नीति को आधार बनाकर सरकार नियुक्ति प्रक्रिया को आगे बढ़ाएं। जानकारों के मुताबिक अधिकांश अभ्यर्थियों ने राज्य सरकार को तत्काल नियुक्ति प्रक्रिया आगे बढ़ाने का सुझाव दिया। इस बाबत अधिकांश अभ्यर्थियों ने 2016 से पहले की नीति को आधार बनाने का सुझाव दिया। देखिए दोस्तों, ऐसा कोई चीज़ था नहीं जैसे इसमें दिया गया है, और हमें भी, हमसे भी पूछता तो इस प्रकार की कोई ही नहीं था, ठीक है। और इसमें झारखंड के स्टूडेंट को मूर्ख बनाने की कोशिश किया जा रहा है।
इसका मतलब हुआ दोस्तों कि हम पीछे आए तो कुआं में जाएं और आगे जाएं तो खाई में, यानी किसी भी तरह आगे पीछे जाइए मरना तो फिक्स है। वही कहानी झारखंड सरकार की है दोस्तों। और झारखंड सरकार ने झारखंड के जितना भी छात्र हैं उनके लिए किया गया है। और झारखंड के झारखंड के लिए जो है नई नियोजन नीति तैयार हो चुकी है और 27 फरवरी से पहले इसे हेमंत सोरेन कैबिनेट में लाने की तैयारी की जा रही है। रामगढ़ विधानसभा उपचुनाव के लिए मतदान से पहले नई नीति को कैबिनेट की हरी झंडी दी जा सकती है। माना जा सकता जा रहा है कि इसमें उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित की जगह 2016 से पहले की नियोजन नीति को जो है हरी झंडी मिल सकती है। ऐसा इसलिए किया जा रहा है क्योंकि रामगढ़ उपचुनाव में विपक्षी उम्मीदवार नियोजन नीति के मुद्दे पर सरकार को घेरने में जुटे हैं और जो है सरकार के विश्वसनीय सूत्रों की जो है इसकी पुष्टि की है। रामगढ़ में 27 फरवरी को मतदान होना है और सूत्र बताते हैं कि उपचुनाव के पहले हेमंत सरकार कैबिनेट की बैठक बुलाकर नई नियोजन नीति को हरी झंडी दिखाने की तैयारी कर रही है। बता दें कि उपचुनाव में आजसू सुप्रीमो सुदेश महतो और गिरिडीह सांसद चंद्र प्रकाश चौधरी राज्य सरकार पर नियोजन नीति के नाम पर जो है युवाओं को छलने का आरोप लगा रहे हैं। तो आरोप क्या लगाएंगे दोस्तों, सरकार का यही रीति रवैया रहा है और तीन साल से झारखंड सरकार ने सबको मूर्ख बनाया है। सरकार के तीन साल में नियोजन का बुरा हाल। मौजूदा हेमंत सरकार के तीन साल के कार्यकाल में नियोजन का हाल काफ़ी निराशाजनक रहा है। नियोजन नीति के अभाव में बेरोजगार का बढ़ता आंकड़ा इसकी गवाही दे रहा है। इस दौरान सरकार का कोई प्रयास बेरोजगार युवाओं की उम्मीद की मंजिल को हासिल नहीं कर सका है। इससे बड़ा झटका उच्च न्यायालय ने दिया है। उच्च न्यायालय के आदेश पर हेमंत सरकार ने उन्नीस सौ बत्तीस आधारित जो है नियोजन नीति परवान नहीं चढ़ सकी। यही वजह रही कि लाखों युवाओं को रोजगार देने का चुनावी वादा महज कुछ सौ नियुक्तियों तक ही सिमट गया। देखिए दोस्तों, सरकार को बहाली करने की मंशा नहीं है, और अगर बहाली करने की मंशा रहता तो किसी भी कंडीशन में बहाली कर सकता था। चलिए दोस्तों, आज का बस इतना ही अपडेट था। और अगर किसी प्रकार का कोई दिक्कत होता है या नियोजन नीति पहले प्रोस्पेक्टस आने दीजिए, उसके बाद उस पर चर्चा करेंगे। अगर गलत नियोजन नीति किसी प्रकार से आता है तो झारखंड के स्टूडेंट इसको सहने के लिए तैयार नहीं हैं और हम लोग ज़ोरदार से विरोध करेंगे खुली मंच पर। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।